मैक रेटना हॉस्पिटल में डॉक्टर प्रतीक महाजन से टेली कंसल्टेशन के लिए सबसे पहले आप प्ले इस्टोर पर एफ एच टेली आई एप डाउनलोड करें कोविट टाइम में इंपोर्टेंट है कि आप घर पर ही रहें जब यह एप डाउनलोड हो जाता है इसे ओपन करें लॉग इन एज पेशिंट आप अपना मॉबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करें और इसके बाद में आपके पास एक ओटीपी आएगा ओटीपी एंटर करने के बाद में उसे वेरिफाय करें और एक डॉक्टर रेफरेल कोड आपको डालना है डॉक्टर रेफरेल कोड है 6-H-O-W-W-Y डॉक्टर प्रतीक महाजन के लिए यही रेफरेल कोड रहेगा फिर रेजिस्ट्रेशन वाला पेज ओपन होगा उसमें आप अपना नाम, सरनेम, जैंडर, एज और इमेल आईडी डालें इसके बाद अपना स्टेट अप मध्यप्रदेश, वेस्ट बेंगौल, उत्तर प्रदेश जहां से भी हैं अपना स्टेट डालें, शहर का नाम डालें और वहां का पिन कोड डालें अपनी हाइट, वेट, कभी लेटेस्ट जो भी आपने अपना रिपोर्ट करवाया था अपना बलड शुगर का तो वो बलड शुगर लेवल और अपना बलड प्रेशर, डायस्ट ओली एवम सिस्टॉलिक, जैसे कि अगर 120 बाइ 80 है, तो 120 सिस्टॉलीक हो गया 80 जो है वो diastolic हो गया तो इस तरह से अपना blood pressure recently पिछले 2-3 महिने में या एक-2 दिन पहले जो भी कराया हो आपने वो इसमें enter करें इसके बाद appointments वाला page खुलेगा आपको appointments पर क्लिक करके book appointment क्लिक करना है इसके बाद आप अपना एक time slot select करें कि किस time पर आप उन्हें डॉक्टर प्रतीक महाजन को दिखाना चाहते हैं इसके बाद एक payment option आएगा जिसमें आप payment पर क्लिक करके जो अलग-अलग options हैं उनके through आप पे कर सकते हैं जैसे कि cards, wallet इस तरीके से एक important चीज़ यह है कि आप अपने medical records इसमें डाले आप इसमें photographs ले सकते हैं जो medical records है या फिर आप अपने gallery में से upload कर सकते हैं आपके पुराना चश्मे के number का prescription आपके पास पहले की OCT या आँखों की sonography या आँखों की angiography की report हो तो वो Dr. Pratik Mahajan का ही पहले का पुराना prescription अगर है आपके पास या फिर referring doctor का लिखा हुआ जो paper है जो उन्होंने यहाँ पे retina के संबंधित problem के लिए आपको refer करा है वो वाला कागज आप इसमें record section में upload करें हर document को एक proper नाम दे जैसे कि यह document यह आपका optical prescription है यह document आपका referring doctor letter है यह document आपका OCT report है यह document आपके आँखों की sonography है याने की bee scan है या fluorocene angiography तो जो भी इस तरह physician prescription इस तरह जो भी document आप upload करते हैं उसका एक नाम दे सकते हैं अगर आपके पास अलग-अलग date की OCT है तो आप उसे अलग-अलग date के हिसाब से उसके description में लिख सकते हैं ठीक है तो इस तरह से appointment fix हो गया है आपके पास इसका confirmatory message आएगा और doctor के पास में भी आ जाएगा due जो appointment का time है उस समय आप इसमें क्लिक करके join call का button प्रेस करेंगे तन्सक्केश में श्यूजड़ आपके के बादे में लिख सब्वेद पास में आपके लिए में जानald को आपके इस पास अलग-टूर झाल झाल